तीसरा क्वेश्चन है, लागत मूल्य तथा विक्रय मूल्य का अनुपात पाँच अनुपात चार है, तो प्रतिशत हानि ज्ञात करें। देखिए लागत मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस और विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस, ठीक है। कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो क्या दिया गया है, फाइव रेशियो फोर, ठीक है। अब रेशियो को मैं इस तरह से भी लिख सकता हूँ, कॉस्ट प्राइस डिवाइड में सेलिंग प्राइस और फाइव के डिवाइड में फोर, ठीक है। अब आप यहाँ से देखिए कॉस्ट प्राइस कितना है, पाँच रुपये, सेलिंग प्राइस क्या है, चार रुपये। यानी कोई वस्तु या कोई चीज़ मैंने पाँच रुपये की खरीदी और चार रुपये की बेच दी तो मुझे एक रुपये का क्या हुआ, लॉस हुआ, ठीक है। अब हमें करना क्या है इस क्वेश्चन में, लॉस जो हुआ है यानी हानि जो हुई है उसको प्रतिशत में काउंट करना है, ठीक है। तो प्रतिशत में काउंट हमेशा होती है कॉस्ट प्राइस पे, जो हमने किसी खरीदी कितने पे थी, ठीक है। तो एक रुपये का लॉस हुआ और कॉस्ट प्राइस कितना था, पाँच रुपये, ठीक है। यानी एक रुपये का लॉस हुआ कितने रुपये पे, पाँच रुपये पे, और परसेंटेज के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो कैंसिल कीजिए तो ट्वेंटी परसेंट क्या आ जाएगा, हानि, ठीक है ना। हानि प्रतिशत यानी लॉस परसेंटेज क्या रहेगा, ट्वेंटी प्रतिशत। तो ऑप्शन जो ए है वो हमारा सही आंसर है।